कलर्स पर टेलिकास्ट पूने वाले सीनियल उडारियों की कहानी में नए नए प्रिस्टेंटर अंस देखने को मिल रही हैं जैसमीन ने वापसी की है मुगा में इस मकसद के साथ कि वो फतह से माफी मागेगी और दोबारा अपनी जिन्दगी में फतह को हासरी करके रहेगी लेकिन उसकी कोई भी तरकीव काम नहीं आ रही है और अब उसने एक नई चाल चली है वो तेजों के जरिये फतह से मिलने की को में आपको ये देखने को मिलेगा कि वो अपने छूटे भाई के हाथो एक चिठी भेजेगी और उसे कहेंगी कि बुजा कर ये चिठी फतह को दे दे लेकिन फतह इस पर बिल्कुल भी रियक्ट नहीं करेगा जिसके बाद जैसमीन खुद पहुँच जाएगी फतह के घर प तो वो पतर के साथ किस तरह से दोबारा अपनी दोस्ती शुरू कर पाएगी जिसके बाद वो नई नई तर्फी बे बनाती हुई नजर आएगी विल क्या होगा जैसमीन का अगला कदम के देखना बेहाद ही इंट्रस्टिंग होगा मनोरंजे जगत से जुड़ी ताजा तरीम खबरों के लिए हमारे चैनल को जिरू सब्सक्राइब करें ताकि आप तरको बच्छता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट